Hello friends, welcome to EduHub online classes. RPSC second grade भर्ती। दोस्तों, आज जो ग्रुप सी का पेपर कैंसिल हुआ है उसके बाद क्या रवैया रहा और आपका पेपर सी का अब एग्जाम कब कंडक्ट करवाई जाएगी, इन सभी बातों पर आज हम चर्चा करेंगे। बड़ी अपडेट आई है फ्रेंड्स। तो rpsc second grade भर्ती जो आज आपका पेपर निरस्त हुआ है, कैंसिल हुआ है, वरिष्ठ अध्यापक भर्ती परीक्षा पहली पारी का पेपर आउट होने के बाद लोकसेवा आयोग ने की परीक्षा निरस्त, दूसरी पारी की परीक्षा खत्म। देखो फ्रेंड्स, क्या हुआ कि पहली पारी की यानी कि जीके का जो पेपर था आपका वो आउट हो गया था, ठीक है। तो परीक्षार्थियों का कहना है कि दूसरी पारी का परीक्षा देने वाले परीक्षार्थियों में संशय है, परीक्षार्थियों के मन में आ रही है बात कि जब पहली पारी का पेपर आउट हो सकता है तो दूसरी पारी का ही पेपर आउट हो सकता है। तो फ्रेंड्स, ये बिल्कुल सही बात है। जैसे आप सोचो, इतनी दूर गया पेपर देने के लिए, एग्जाम सेंटर में पहुंचने के बाद एग्जाम आप पेपर आपको डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद आरपीएससी का मैसेज आता है कि वापस बच्चों से पेपर ले लिया जाए क्योंकि paper leak हो चुका है। तो दूसरी पारी का paper leak क्यों नहीं हु-, हुआ होगा? और जो पहले एसएसटी और हिंदी के पेपर जो हो चुके हैं, क्या वो पेपर भी ऑलरेडी लीक थे? ये बहुत बड़ा सवाल है। राजस्थान की सारी भर्तियों पे ये संशय, ये सवाल रहता है। अभ्यर्थी फॉर्म भरने के बाद तैयारी करना चालू करता है और उसके मन में एक मन के एक कोने में ये बात जरूर रहती है कि मैं जो इतनी तैयारी कर रहा हूँ, क्या यह पेपर मेरा रिजेक्ट हो जाएगा, निरस्त हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। हाल ही में 11 दिसंबर को फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम दोबारा से कंडक्ट करवाया गया, जो कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने करवाया था। तो आरपीएससी और राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड, ये दोनों बोर्ड ही राजस्थान में अपने अपने पेपर को लीक करवाई जा रही है। आरपीएससी की ओर से वरिष्ठ अध्यापक भर्ती paper leak मामला जो ये है दोस्तों, आरपीएससी चेयरमैन के खिलाफ नारेबाजी और जताया विरोध। अब क्या हुआ, एक नई अपडेट में आरपीएससी ने क्या किया, जो पेपर आज आपका निरस्त हुआ है, कैंसिल हुआ था दोस्तों, उसकी डेट भी घोषित कर दी। जो जीके का पेपर आपका कैंसिल हुआ है उसके बारे में आरपीएससी ने कहा है कि अब ये पेपर आपका 29 जनवरी को कंडक्ट करवाया जाएगा, 29 जनवरी 2023 को। आज निरस्त हुई वरिष्ठ अध्यापक ग्रुप सी जीके परीक्षा की नई तिथि घोषित, अब 29 जनवरी को आयोजित होगी यह परीक्षा, ठीक है। अब इसका जो विस्तृत कार्यक्रम है, यानी कि टाइम कब टाइम किस टाइम पे होगा, ये सारी जानकारी आरपीएससी की साइट पर आ जाएगी। लेकिन हाल फिलहाल ये है कि 29 जनवरी को अब आपकी ये परीक्षा आयोजित होगी। और ये सूचना किसने दी है? आरपीएससी के चेयरमैन संजय कुमार जी ने ये सूचना हमें दी है फ्रेंड्स।